नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 17 नवंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज NahayKhay के साथ शुरू हो रहा महापर्व Chhath. बच्चों को पोलियो की खुराक इस दिन से दिलाए मुफ्त। बिहार में 12 साल बाद निकली कॉलेज प्रिंसिपल के 173 पदों पर भर्ती। इस बार सोनपुर मेला में होगा यह कुछ खास। विराट कोहली के वनडे में 50 शतक पूरा होने पर शोएब अख्तर ने दी प्रतिक्रिया। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Hindustan Aeronautics Limited ने निकाली 85 ऑफिसर पदों पर भर्ती। केंद्र सरकार के रक्षा मंत्रालय के सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में से एक Hindustan Aeronautics Limited के द्वारा देश भर में स्थित अपने विभिन्न डिवीजनों, ऑफिसों और are and D सेंटरों में deputy manager, manager, security officer, fire officer आदि के पचासी पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह कंपनी की website H A L dash India dot C O dot in के करियर सेक्शन में जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को अधिकारी राजभाषा पद के लिए ग्रेजुएट हिंदी के साथ और पीजी अंग्रेजी विषय में या फिर अंग्रेजी से ग्रेजुएट और हिंदी में पीजी होना जरूरी है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। आज NahayKhay के साथ शुरू हो रहा महापर्व Chhath. आज यानी कि 17 नवंबर से महापर्व Chhath की शुरुआत NahayKhay के साथ हो रही है। बता दें कि कार्तिक शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि को Chhath पर्व का पहला दिन NahayKhay किया जाता है, जिसकी शुरुआत Chhath व्रतियों के द्वारा किसी भी नदी, तालाब या अन्य किसी भी जलाशय में स्नान कर करती है। बता दें कि आज NahayKhay के दिन अरवा चावल, चने की दाल और कद्दू की सब्जी का प्रसाद बनाया जाता है, जिसमें सेंधा नमक का इस्तेमाल किया जाता है। वहीं NahayKhay के बाद Chhath पूजा का दूसरा दिन खरना के रूप में मनाया जाता है। तीसरा दिन Chhath का सबसे कठिन दिन होता है। इस दिन निर्जला उपवास कर शाम के वक्त लोग डूबते हुए सूर्य को अर्घ्य अर्पित करते हैं। वहीं चौथा दिन और Chhath पूजा के अंतिम दिन अहले सुबह भगवान भास्कर के उदयमान स्वरूप को अर्घ्य दिया जाता है। बता दें कि Chhath पर्व का चौथा दिन कार्तिक मास का शुक्ल पक्ष सप्तमी तिथि को होता है। बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे चरखा पार्क के बारे में। चरखा पार्क भारत के बिहार राज्य के पटना शहर में स्थित एक खूबसूरत पार्क है। पार्क का नाम चरखा या चरखा के नाम पर रखा गया है, जो स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष का प्रतीक है। चरखा पार्क लगभग चार एकड़ क्षेत्र में फैला है और शहर के केंद्र में स्थित है। पार्क सुंदर रूप से सुसज्जित है और इसमें पेड़, झाड़ियां और फूल वाले पौधे सहित विभिन्न वनस्पतियां और जीव जंतु शामिल है। पार्क को शांतिपूर्ण और आरामदायक वातावरण प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है और यह सुबह और शाम की सैर के लिए एक लोकप्रिय गंतव्य है। पार्क में जॉगिंग ट्रैक, बच्चों के खेलने का क्षेत्र और बैठने की जगह सहित कई सुविधाएं हैं, जहां आगंतुक आराम कर सकते हैं और आसपास की प्राकृतिक सुंदरता का आनंद ले सकते हैं। पार्क में एक छोटा तालाब भी है जहां पर्यटक नौकायान कर सकते हैं और पानी की शांति का आनंद ले सकते हैं। चरखा पार्क का एक प्रमुख आकर्षण पार्क के केंद्र में स्थित विशाल चरखा या चरखा है। चरखा पर्यटकों और स्थानीय लोगों के लिए एक लोकप्रिय स्थान है और तस्वीरें खींचने के लिए एक शानदार जगह है। पार्क में भारत के स्वतंत्रता संग्राम में चरखे के इतिहास और महत्व को प्रदर्शित करने वाला एक छोटा संग्रहालय भी है। संग्रहालय में कपास की कताई, बुनाई और रंगाई के विभिन्न चरणों पर प्रकाश डाला गया है और उन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कैसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। बिहार में धार्मिक जुलूस में तलवार, भाला, लाठी, डंडे पर बैन। आज से Chhath महापर्व की शुरुआत हो गई है। ऐसे में सरकार की ओर से भी अब इस महापर्व को लेकर बिहार में धार्मिक शोभा यात्रा और जुलूस के लिए कड़े प्रावधान कर दिए गए हैं, जिसके तहत अब लाठी, तलवार, भाला, बर्छी पर पाबंदी लगा दी गई है। बता दें कि इस बारे में बिहार सरकार की ओर से राज्य के सभी जिला पदाधिकारी और पुलिस पदाधिकारी को पत्र लिखा गया है और इसकी जानकारी दी गई है, जिसमें बताया गया है कि इस बात का विशेष ख्याल रखा जाए कि कोई भी जुलूस बिना लाइसेंस के न निकले, जुलूस में तेज लाउड स्पीकर से गाना न बजाया जाए और साथ ही लाठी, तलवार, भाला, बर्छी पर भी पाबंदी लगा दी जाए। इसमें पत्र में कहा गया है कि जुलूस में शामिल होने वाले 15 से 20 लोगों के नाम की लिस्ट देनी होगी और उनको बताना होगा कि जुलूस और शोभा यात्रा के दौरान किसी तरह की हिंसा नहीं होगी। बता दें कि सरकार का कहना है कि इससे कानून व्यवस्था बिगड़ती है। बच्चों को पोलियो की खुराक इस दिन से दिलाए मुफ्त। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार पर दो बूंद हर बार पोलियो पर जीत रहे बरकरार के तहत एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि 10 से 14 दिसंबर 2023 को प्लस पोलियो अभियान के तहत राज्य के चिन्हित 22 जिलों में पोलियो की खुराक मुफ्त में दी जा रही है। ऐसे में आप अपने बच्चों को पोलियो की खुराक अवश्य दिलवाएं। बता दें कि शेयर किए गए पोस्ट के अनुसार भारत पोलियो मुक्त है, लेकिन पोलियो कुछ देशों में अभी भी है और फिर लौट भी सकता है, इसलिए अपने बच्चे को पोलियो की खुराक हर बार पिलाएं और पोलियो पर देश की जीत बनाए रखने में योगदान दें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के जिन 22 जिलों में 10 से 14 दिसंबर तक पोलियो अभियान चलाया जाना है, उनमें अरवल, भागलपुर, भोजपुर, बक्सर, पश्चिम चंपारण, दरभंगा, गया, गोपालगंज, kishanganj, jamui, jehanabad, katihar, madhubani, munger, muzaffarpur, patna, rohtas, samastipur, saran, siwan, supaul और vaishali शामिल है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आशा या एएनएम या आंगनबाड़ी कार्यकर्ता से मिले। जाने भारतीय रेलवे के ये महत्वपूर्ण नियम। रेलवे की ओर से कुछ नियम बनाए गए ताकि यात्री सुगम और सुरक्षित तरीके से अपनी यात्रा कर सके। ऐसे में नियमों को जानना काफी महत्वपूर्ण है और साथ ही उनका पालन करना भी जरूरी है। बता दें कि भारतीय रेलवे के नियम के मुताबिक प्रत्येक कोच के दरवाजे के पास आपातकालीन अलार्म चेन को केवल आपात स्थिति में खींचने की अनुमति होती है। कई बार ऐसा होता है कि अगर यात्री को मूल डेस्टिनेशन के लिए टिकट नहीं मिल पाता तो वो उससे पहले स्टॉप के लिए टिकट बुक कर सकता है। फिर यात्रा के दौरान वे टीटीई के पास जाकर अतिरिक्त किराया देकर अपनी यात्रा को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बदले में टीटीई आगे की यात्रा के लिए टिकट जारी कर सकता है।
नियम के मुताबिक यात्री दिन के दौरान मिडिल बर्थ को फोल्ड नहीं कर सकते क्योंकि लोअर और अपर बर्थ को सीट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। मिडिल बर्थ पर यात्री रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक ही सो सकते हैं। सामान्य तौर पर रात 10 बजे के बाद यात्रियों को परेशान नहीं किया जा सकता और इसलिए टीटीई को भी निर्धारित समय से पहले ही टिकट की जांच करने के आदेश दिए गए हैं। साथ ही निकाय ने ट्रेनों में पैकेज्ड फूड जैसे स्नैक्स, भोजन और पेय पदार्थों के मूल्य निर्धारण के संबंध में नियम तय किए हैं ताकि यात्रियों से अधिक पैसे न लिए जाए। भारतीय रेलवे ने उन यात्रियों के लिए गंभीर दिशा निर्देश जारी किए हैं जो ट्रेनों में शांति से यात्रा करना चाहते हैं। उन्हें परेशान करने से बचने के लिए सभी यात्रियों से अपेक्षा की जाती है कि वे शोर के स्तर पर नियंत्रण रखें। बिहार से नेपाल भेजी जाएगी सब्जी। बिहार से नेपाल में सब्जियों की आपूर्ति करने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। बता दें कि इसके लिए कागजी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। वहीं अब नेपाल में वेंडर और एजेंट की खोज की जा रही है। इस खोज को पूरा करने के बाद सब्जियों की सप्लाई करने का इकरारनामा होगा और फिर इसके बाद बिहार की सब्जियां की आपूर्ति नेपाल में भी की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन सब्जियों को बिहार से वीरपुर के रास्ते काठमांडू भेजने की तैयारी है। मालूम हो कि बिहार सरकार के सहकारिता विभाग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि देश में कुल लगभग 200 मिलियन टन सब्जी की खेती होती है, जिसमें बिहार का हिस्सा कुल 9 फीसदी है। सब्जियों के उत्पादन के मामले में बिहार 18 मिलियन टन सब्जी की खेती के साथ पूरे देश भर में चौथे नंबर पर है। मालूम हो कि बिहार की सब्जी नेपाल भेजने से बिहार की सब्जियों का इंटरनेशनल बाजार बनेगा। सीएम नीतीश ने धान अधिप्राप्ति को लेकर की समीक्षा बैठक। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक अने मार्ग स्थित संकल्प में खरीफ विपणन वर्ष 2023-24 में धान अधिप्राप्ति को लेकर समीक्षात्मक बैठक की गई और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। उन्होंने कहा कि धान अधिप्राप्ति तेजी से और बेहतर ढंग से करें ताकि किसानों को किसी प्रकार की दिक्कत का सामना न करना पड़े। बिहार में उसना चावल खाने वालों की संख्या अधिक है, इसलिए इसको ध्यान में रखते हुए शत प्रतिशत उसना चावल तैयार कराने का लक्ष्य पर काम करे और धान अधिप्राप्ति में गड़बड़ करने वालों पर नजर बनाए रखे। बता दें कि इस दौरान कृषि विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा सीएम नीतीश को धान फसल का अनुमानित आच्छादन, उत्पादन एवं उत्पादकता के संबंध में भी जानकारी दी गई। Chhath पूजा को लेकर चलाई गई 12 जोड़ी पूजा स्पेशल ट्रेन। Chhath पूजा में यात्रियों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से 12 जोड़ी ट्रेन चलाने का निर्णय लिया गया है, जिसमें गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार चार और शून्य तीन दो छह छह दानापुर मनमाड़ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार शून्य और शून्य तीन दो आठ दो दानापुर नागपुर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो आठ आठ दानापुर भूसावल स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच नौ आठ शून्य और शून्य पाँच नौ सात नौ न्यू तिनसुकिया गोरखपुर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य आठ चार एक नौ और शून्य आठ चार दो शून्य जयनगर पुरी जयनगर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य एक एक शून्य नौ पुणे दानापुर स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य नौ शून्य एक पाँच उधना न्यू जलपाईगुड़ी अनारक्षित स्पेशल और गाड़ी संख्या शून्य नौ शून्य एक नौ उधना katihar अनारक्षित स्पेशल ट्रेन शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनमें से कई ट्रेनों के परिचालन की शुरुआत बीते दिन यानी कि 16 नवंबर से हो चुकी है, तो वहीं कई ट्रेनों के परिचालन की शुरुआत आज यानी कि 17 नवंबर से होने वाली है।
टीम इंडिया की सेमीफाइनल में जीत पर भड़क गए मनोज बाजपेयी। बीते बुधवार को भारत और न्यूजीलैंड के बीच विश्व कप 2023 के पहले सेमीफाइनल मुकाबले में भारत ने 70 रन से जीत हासिल करते हुए अपनी जगह फाइनल में बना ली है। बता दें कि इस मैच में एक तरफ जहां मोहम्मद शमी के द्वारा अपने नाम सात विकेट किए गए, तो वहीं दूसरी ओर विराट कोहली और श्रेयस अय्यर के द्वारा शतकीय पारी खेली गई। ऐसे में हर तरफ ये सवाल उठने लगे कि इस जीत का हीरो कौन है, जिस पर मनोज बाजपेयी के द्वारा एक ट्वीट का रिप्लाई करते हुए कहा गया कि इन चेहरों के साथ साथ पूरी टीम हीरो है, रोहित गिल सब एक को हीरो बना के बाकियों के साथ अन्याय मत कीजिए। वहीं अब मनोज बाजपेयी के इस जवाब पर काफी रिएक्शन मिल रहे हैं। यूजर्स उनके ट्वीट की तारीफ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि यह पूरी टीम की जीत है। बता दें कि बुधवार को हुए इस अहम मुकाबले में विराट कोहली ने 117 रन बनाकर आउट हुए। इस दौरान कोहली ने सचिन तेंदुलकर के उनचास शतकों के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया। तो वहीं श्रेयस अय्यर ने सत्तर गेंदों में एक सौ पाँच रन की पारी खेली सलामी बल्लेबाज के रूप में और मोहम्मद सिराज ने एक विकेट लिए। बिहार में बारह साल बाद निकली कॉलेज प्रिंसिपल के एक सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती। बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग के द्वारा राज्य के अंगीभूत कॉलेजों में नियमित प्राचार्य के एक सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती निकाली गई है। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख आयोग की ओर से जारी कर दी गई है, जिसके तहत आवेदन करने की अंतिम तारीख इकतीस जनवरी शाम पाँच बजे तक निर्धारित की गई है। लेकिन आयोग की ओर से इस बात की जानकारी नहीं दी गई है कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत कब से होगी। इस संबंध में सचिव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि आवेदन करने की तिथि, प्रक्रिया, योग्यता, नियमावली सहित सभी जानकारी जल्द ही वेबसाइट के माध्यम से दी जाएगी। शिक्षा विभाग से आयोग को प्राचार्य पद पर नियुक्ति के लिए पत्र प्राप्त हो गया है। वहीं अगर आप इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग की website H T T P S colon slash slash B S U S C dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर इसको लेकर जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। के के पाठक ने तीन जिलों के डीईओ और डीपीओ से चार घंटे में मांगा जवाब। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा तल्ख तेवर अपनाते हुए तीन जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी और डीपीओ से नवनियुक्त शिक्षकों के स्कूल आवंटन में हुई गड़बड़ी को लेकर चार घंटे में स्पष्टीकरण मांगा गया है। ऐसे में अगर निर्धारित समय के अंतर्गत जवाब नहीं दिया गया तो सभी के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। बता दें के के पाठक की ओर से जिन जिला शिक्षा पदाधिकारियों को और डीपीओ से स्पष्टीकरण मांगा गया है उनमें samastipur के जिला शिक्षा पदाधिकारी मदन राय, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना नरेंद्र कुमार सिंह, saran के जिला शिक्षा पदाधिकारी कौशल किशोर, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी दिलीप कुमार सिंह, siwan के जिला शिक्षा पदाधिकारी मिथिलेश कुमार और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी अवधेश कुमार के नाम शामिल हैं। इस बार सोनपुर मेला में होगा यह कुछ खास। 25 नवंबर से एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला की शुरुआत हो रही है, जिसे सोनपुर मेला के नाम से भी जाना जाता है। इस बार के मेले में बहुत कुछ खास मिलने वाले हैं। बता दें कि इस बार विदेशी पर्यटकों को लुभाने के लिए मेले में 20 स्विस कॉटेज बनाए जाने की योजना है। मेले में चार एकड़ में सरकारी विभाग के पवेलियन और स्टॉल बनाए जाएंगे, जहां सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा इस बार मेले में कृषि प्रदर्शनी भी खास रहने वाले हैं, क्योंकि इसमें आधुनिक तरीके से गन्ना उत्पादन की तकनीक बताई जाएगी। वहीं पुलिस पवेलियन में पुलिस सेवा के दौरान उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वालों को पुरस्कृत किए जाने की भी योजना है। इस मेले में सुरक्षा के पूरे इंतजाम होंगे।
वहीं प्रतिदिन सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाएगा। बता दें कि पर्यटन निदेशक विनय कुमार राय के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि तीन एकड़ क्षेत्र में घोड़ा बाजार, चिड़िया बाजार और हथकरघा से बने सामानों के स्टॉल लगेंगे और इसके साथ ही घुड़दौड़, नौका दौड़ और कुश्ती प्रतियोगिता का भी आयोजन किया जाएगा। आधार कार्ड को राशन कार्ड से ऐसे करें लिंक। अगर आप भी अपने आधार कार्ड को ऑफलाइन तरीके से राशन कार्ड से जुड़वाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस काम को करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आप निकटतम पीडीएस केंद्र या राशन की दुकान पर जाएं। इस दौरान अपने साथ अपने सभी परिवार के सदस्यों के आधार कार्ड की कॉपी के साथ अपने राशन कार्ड की फोटो कॉपी ले जाएं। इसके अलावा परिवार के मुखिया की पासपोर्ट साइज फोटो भी साथ रखें। यदि आपका बैंक खाता आधार से लिंक नहीं है तो आपको अपने बैंक पासबुक की एक कॉपी भी जमा करनी चाहिए। अपने आधार की एक प्रति के साथ पीडीएस दुकान पर इन सभी दस्तावेजों को जमा करें। राशन की दुकान पर उपलब्ध प्रतिनिधि आपसे पहली बार आधार प्रमाणीकरण के लिए फिंगरप्रिंट प्रमाणीकरण मांग सकता है। दस्तावेज जमा करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस सूचना भेजी जाएगी। जब दोनों दस्तावेज सफलतापूर्वक लिंक हो जाएंगे तो आपको एक और एसएमएस सूचना प्राप्त होगी। वहीं अगर आप ऑनलाइन तरीके से अपने आधार कार्ड को राशन कार्ड से जोड़ना चाहते हैं तो अपने राज्य के पीडीएस पोर्टल की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं, अपना राशन कार्ड नंबर दर्ज करें, अपना आधार नंबर डालें, अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दर्ज करें, आगे बढ़ने के लिए जारी रखें, सबमिट बटन पर क्लिक करें। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा और फिर राशन कार्ड आधार लिंक के लिए अपना अनुरोध प्रस्तुत करने के लिए प्राप्त ओटीपी दर्ज करें। प्रदेश के इन जिलों में हो सकती है बारिश। बिहार में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। बदलते हालात के बीच में बारिश की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया जा रहा है कि Chhath पर्व के दौरान प्रदेश के कुछ हिस्सों में बारिश होने की पूरी संभावना है। इस दौरान आसमान में बादल छाए रहने की भी संभावना जताई जा रही है। इस बारिश के कारण रात के साथ ही दिन में भी तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार अगले दो से तीन दिन में दिन के तापमान में दो से ढाई डिग्री सेल्सियस की गिरावट आ सकती है। ऐसे में रात सर्द होने वाली है। प्रदेश में सुबह सुबह अधिकांश स्थानों पर हल्के स्तर का कोहरा छाए रहने की संभावना है। इस दौरान पूर्वी हवाओं के चलने का अनुमान लगाया गया है। इक्कीस लाख की विदेशी शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी इनसे जुड़े मामले आए दिन सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी तस्करों के द्वारा नए नए तरीके से तस्करी को अंजाम दिया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के jamui के सिमुलतल्ला थाना क्षेत्र के किनौरा मोड़ के पास का है, जहां पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए पिकअप वाहन को रोककर कई कंपनियों के एक हजार तीन सौ चौदह लीटर विदेशी शराब बरामद किए गए हैं, जिसकी कीमत इक्कीस लाख रुपए बताई जा रही है। इसके साथ ही इस दौरान पुलिस के द्वारा एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान अजीत महतो के रूप में की गई है। फिलहाल पुलिस के द्वारा सिमुलतल्ला थाने में मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई कर रही है। इस बात की जानकारी jamui के एसपी सौर्य सुमन के द्वारा दी गई है।
बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे इंदु भूषण सिन्हा के बारे में। इंदु भूषण सिन्हा का जन्म आज ही के दिन 1938 में हुआ था। यह भारत के बिहार राज्य के एक भारतीय नेफ्रोलॉजिस्ट और मेडिकल अकादमिक थे। वह patna मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में नेफ्रोलॉजी विभाग के पूर्व प्रोफेसर और प्रमुख थे। उन्होंने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के the Patna journal of medicine के संपादक के रूप में काम किया और इंडियन सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी के आजीवन सदस्य रहे। चिकित्सा विज्ञान में उनके योगदान के लिए भारत सरकार ने उन्हें 2008 में चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित किया गया। इसके साथ ही उन्हें association of physician of India द्वारा मास्टर टीचर पुरस्कार, association of vascular access and interventional society physician द्वारा द्रोणाचार्य पुरस्कार, इंडियन सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी और तमिलनाडु किडनी रिसर्च फाउंडेशन द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। वह India society of nephrology, the association of physician of India और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अध्यक्ष थे। पीएम किसान सम्मान निधि की पंद्रहवीं किस्त की राशि पहुंची किसानों के खाते में। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत बिहार के बहत्तर लाख उनतालीस हजार नौ सौ तिहत्तर किसानों के खाते में दो दो हजार रुपए की पंद्रहवीं किस्त डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से सीधे पहुंच गई है। बता दें, कृषि विभाग के अनुसार यह किस्त उन्हीं किसानों को मिली है जो उसके पात्र थे। वहीं ई केवाईसी कराने वाले कुछ किसानों के खाते में एक साथ दो तीन किस्त की राशि भी पहुंची है। मालूम हो कि इनमें आठ लाख किसान ऐसे भी हैं जिनका ई केवाईसी नहीं कराने के चौदहवीं किस्त की राशि रुकी हुई थी। इस प्रकार बिहार के कुल अस्सी लाख उनतालीस हजार पाँच सौ संतानवे किसानों के खाते में राशि पहुंची है। बता दें कि इस योजना का लाभ पाने के लिए ई केवाईसी कराना सरकार के द्वारा अनिवार्य कर दिया गया है। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना की पहली किस्त की राशि जारी, सीएम नीतीश ने कहा ये। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बापू सभागार में मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत आयोजित एक दिवसीय उन्मुखीकरण एवं प्रथम किस्त वितरण समारोह का दीप प्रज्वलित कर उद्घाटन किया गया और साथ ही इस योजना की पहली किस्त भी जारी कर दी गई। वहीं इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा कहा गया कि हमारा उद्देश्य है कि सब काम करे और आगे बढ़े। राज्य सरकार जो करती है उसको प्रचार करने की जरूरत नहीं है। हमने सभी विभाग को इसके लिए अलर्ट किया है कि लाभुकों को समुचित लाभ मिले। हम सबकी सेवा में काम करते हैं, सभी जाति के लोगों का ख्याल रखा जाता है। हम अपर कास्ट के लोगों के लिए भी काम करते हैं। उन्होंने कहा कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने पर तेजी से काम किया जाएगा, क्योंकि अगर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है तो यहाँ और भी तेजी से काम होगा। अगर बिहार को विशेष दर्जा नहीं दोगे तो इसका मतलब है कि आप बिहार का विकास नहीं चाहते हैं और फिर हम एक मूवमेंट शुरू करेंगे। बता दें, कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री उद्यमी योजना पर आधारित एक लघु फिल्म की प्रस्तुति भी दी गई और साथ ही मुख्यमंत्री के द्वारा मुख्यमंत्री उद्यमी योजना पुस्तिका का विमोचन भी किया गया। अमित कात्याल को फिर ईडी ने लिया छह दिनों की रिमांड पर। ईडी के द्वारा दिल्ली में गिरफ्तार किए गए अमित कात्याल को एक बार फिर से रिमांड पर ले लिया गया है। बता दें कि ईडी को लेकर अमित कात्याल को 11 नवंबर को गिरफ्तार किया गया था और 16 नवंबर यानी कि बीते दिन तक रिमांड पर लिया गया था। वहीं बीते दिन जब अमित कात्याल को दिल्ली में विशेष जज गीतांजलि गोयल की कोर्ट में पेश किया गया तो ईडी के द्वारा फिर से उसकी रिमांड मांगी गई। ईडी के द्वारा कहा गया कि अमित कात्याल से पूछताछ के दौरान कुछ अहम सुराग मिले हैं, इसलिए और पूछताछ करनी जरूरी है।
इसके बाद कोर्ट की ओर से अमित कात्याल को 22 नवंबर तक ईडी के रिमांड में भेजने की मंजूरी दे दी गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रेलवे में जमीन लेकर नौकरी देने के मामले में सीबीआई के द्वारा सप्लीमेंट्री चार्जशीट में एके इन्फो सिस्टम को भी आरोपी बनाया गया है। प्रशांत किशोर ने तेजस्वी यादव की योग्यता की खोली पोल। जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने बिहार के उप मुख्यमंत्री और आरजेडी नेता तेजस्वी यादव पर तंज कसा। कहा कि इन लोगों को क्या मतलब है इन सब चीजों से, गए उलूल जुलूल बकवास करते रहते हैं। लोगों को जाति धर्म में बांटा, पैसा शराब बालू का काम किया, पैसा वसूल कर टिकट बांटा। जाति के नाम पर लोग गरीबी मजबूरी में वोट दे देते हैं, उसके बाद नेता बनकर ज्ञान दे रहा है। तेजस्वी यादव की क्या पहचान है, वो नौवीं फेल आदमी है। वह क्रिकेट खेलने गए तो वहां पानी ढोते थे। लालू यादव के लड़के हैं इसलिए सब लोग जानते हैं, लालू जी के लड़के हैं इसलिए आरजेडी के नेता है। प्रशांत किशोर ने कहा कि तेजस्वी यादव क्यों पथ निर्माण मंत्री रहेंगे। समाज का जो दबा कुचला वर्ग है जिसका वे दावा करते हैं कि उनको आवाज दे रहे हैं, आप उन्हें मौका दीजिए। अगर तेजस्वी यादव खुद से अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय ले ले और जो मुस्लिम मंत्री हैं जिन्हें अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय का प्रभार दिया गया है, अगर वे गृह मंत्री हो जाए तो इससे कौन रोक रहा है। विराट कोहली के वनडे में 50 शतक पूरा होने पर शोएब अख्तर ने दी प्रतिक्रिया। बीते बुधवार को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए विश्व कप 2023 के पहले सेमीफाइनल मैच में विराट कोहली के द्वारा न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलते हुए अपना 50 शतक पूरा कर महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को तोड़ दिया गया। वहीं अब इस पर पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज शोएब अख्तर के द्वारा यूट्यूब चैनल पर बात करते हुए कहा गया कि विराट को सचिन का रिकॉर्ड तोड़ते हुए देखकर उन्हें बहुत खुशी हुई। उन्होंने रिकॉर्ड तोड़कर शतक बनाने के बाद सचिन को नमन किया। कोहली जैसे लोग सम्मान के पात्र हैं और वे दुनिया के नंबर वन खिलाड़ी हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब विराट कोहली के द्वारा सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को तोड़ा गया था उस समय वहां सचिन तेंदुलकर भी मौजूद थे। उन्होंने रिकॉर्ड तोड़कर शतक बनाने के बाद सचिन तेंदुलकर को नमन भी किया। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मुगल शासक बाबर ने 1525 में भारत को जीतने के मकसद से सिंध के रास्ते पांचवी बार प्रवेश किया। भारत की रीता फारिया ने उन्नीस सौ छियासठ में मिस वर्ल्ड का खिताब जीता। मिस वर्ल्ड बनने वाली वह पहली एशियाई महिला थी। रामेश्वर ठाकुर 2004 में उड़ीसा के राज्यपाल बने। टी एस ठाकुर को 2009 में उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त किया गया। प्रसिद्ध भारतीय राजनीतिज्ञ श्रीमती सरोजिनी नायडू की पुत्री पद्मजा नायडू का जन्म उन्नीस सौ में हुआ। स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय का निधन उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ। भारतीय राजनेता और शिवसेना के संस्थापक बाला साहेब ठाकरे का निधन दो हज़ार बारह में हुआ। भारतीय सैन्य अधिकारी तथा असम, जम्मू कश्मीर और अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल श्रीनिवास कुमार सिन्हा का निधन दो हज़ार सोलह में हुआ। आज के दिन को विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंस्टाग्राम पर क्लोज फ्रेंड लिस्ट फीचर को किया गया एक्सपैंड। मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने अपने इंस्टाग्राम चैनल में एक नए अपडेट के बारे में बताया है।
उन्होंने बताया कि अब इंस्टा यूजर्स अपनी पोस्ट और रील्स क्लोज फ्रेंड के साथ शेयर कर पाएंगे। वर्तमान में आप केवल अपनी स्टोरी को खास दोस्तों के साथ शेयर कर पाते हैं, लेकिन जल्द आप पोस्ट और रील्स को भी सिर्फ अपने दोस्तों या सभी के साथ शेयर कर पाएंगे। इसके लिए आपको रील्स या पोस्ट के दौरान ऑडियंस ऑप्शन में जाना होगा। कंपनी ने ये अपडेट रिलीज कर दिया है जो धीरे धीरे सभी यूजर्स को मिलेगा। स्टोरी में क्लोज फ्रेंड अगर आपकी स्टोरी पर कुछ रिप्लाई करते हैं तो ये आपको डीएम के अंदर नजर आता है, लेकिन अगर कोई खास दोस्त आपकी पोस्ट या रील पर कमेंट या लाइक करेगा तो उसकी जानकारी आपके सभी क्लोज फ्रेंड्स को जाएगी और वे भी ये जानकारी देख पाएंगे। यानी यहाँ स्टोरी जैसा नहीं है। स्टोरी की तरह ही जब भी कोई पोस्ट या रील क्लोज फ्रेंड के लिए सेट की गई होगी तो उसमें ग्रीन रंग का स्टार बना आएगा। ये नया फीचर एक तरह से आपकी प्राइवेसी को बनाए रखने में मदद करेगा, क्योंकि इससे आप अपने खास पलों को केवल कुछ ही लोगों तक सीमित रख सकते हैं। वायरल में आज हम बात करेंगे वाहनों पर लोगो लगाने की मंजूरी के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे वाहनों पर लोगो लगाने की मंजूरी के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही एक तस्वीर में दावा किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षकों के लिए डॉक्टरों और वकीलों की तरह अपने वाहनों पर लोगो लगाने की मंजूरी दे दी है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है, सुप्रीम कोर्ट द्वारा ऐसा कोई निर्देश नहीं दिया गया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में भारत ओपेक ऊर्जा वार्ता की छठी बैठक कहाँ में आयोजित की गई है? Option A Bharat, option B Austria, option C Australia, option D Italy. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ऑस्ट्रिया। अगला सवाल, हाल ही में कहां में बयालीसवां इंडियन इंटरनेशनल ट्रेड फेयर शुरू हुआ है? Option A Greater Noida, option B New Delhi, option C Bangalore, option D Hyderabad. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। अगला सवाल, हाल ही में वार्षिक नौसेना शिक्षा सोसाइटी सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां में किया गया है? Option A Ahmedabad, option B Lucknow, option C Porbandar, option D Patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पोरबंदर। अगला सवाल, बिहार के किस जिले में गढ़ी डैम को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा? Option A Munger, option B Lakhisarai, option C Jamui, option D Patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी jamui. अगला सवाल, बिहार में आर्थिक सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार कृषि योग्य भूमि सबसे ज्यादा कहां पर है? Option A Gaya, option B Jamui, option C पश्चिमी चंपारण, ऑप्शन डी भागलपुर।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गया। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है चंद्रदीप, रंजीत मिश्रा, विवेक मिश्रा, अनवर करीम खान, कस्तूरी शर्मा, बाबूलाल मरांडी, विकास दास, कोनर शर्मा, मोहम्मद फहीम, अफरोज मंसूरी, जैसिका गुप्ता, राजीव कुमार, अशोक कुमार, पंचम वर्मा, उमेश सिसदेव। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर।
विश्व कप 2023 के फाइनल मुकाबले में आपके अनुसार भारत और ऑस्ट्रेलिया में से किस टीम का पलड़ा भारी है?
अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।